Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. कैसे हैं आप लोग? मेरा नाम जुनैद है। तो आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं कि अपनी एप्पल वॉच को कैसे अपने हैंड जेस्चर की हेल्प से जो है यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं। तो आप जैसा कि यहाँ पे देख सकते हैं, मेरी Apple Watch Series फाइव है और मैंने यहाँ पे अपना हैंड जेस्चर एक्टिवेट करके रखा हुआ है। आप यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे एक ये पॉइंट आ चुका है। अब मैं जैसे ही इसे पिंच करता हूँ, ये देखिए ये मूव होगा और आगे बढ़ेगा, फॉरवर्ड होगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं मैं सिंगल पिंच कर रहा हूँ तो ये आगे बढ़ रहा है, मीन्स फॉरवर्ड हो रहा है। मैं डबल पिंच करूँगा तो ये बैकवर्ड में जाएगा, आप देख सकते हैं। और मैं जब यहाँ पे क्लेंच करूँगा तो ये सेलेक्ट हो जाएगा। तो इसे हम कैसे अपनी एप्पल वॉच में इनेबल कर सकते हैं और कैसे हम इसे यूज़ कर सकते हैं और इसके क्या-क्या बेनिफिट्स हैं, कौन-कौन लोग इसे बहुत ही ईज़िली यूज़ कर पाएंगे, उसके बारे में हम लोग बात करेंगे आज इस वीडियो में। तो चलिए स्टार्ट करते हैं अपनी वीडियो को। तो दोस्तों बिना किसी देर के यहाँ पे हम लोग बताते हैं कि हम इसे हैंड जेस्चर को कैसे एक्टिवेट कर पाएंगे उसके बारे में। यहाँ पे स्टेप बाय स्टेप मैं आप लोगों को बताऊंगा। आप इजीली यहाँ से इसे इनेबल कर सकते हैं अपनी एप्पल वॉच में। लेकिन यहाँ पे आपको याद रखना है कि आपकी Apple Watch Series फोर या फिर उससे ऊपर की होनी चाहिए इस हैंड जेस्चर को एक्टिवेट करने के लिए। अगर आप लोग यहाँ पे Apple Watch Series three use करते हैं तो आपको इसमें ये फीचर देखने को नहीं मिलेगा। आपको इसके लिए यहाँ पे सीरीज़ फोर होनी चाहिए या फिर सीरीज़ फाइव या इसके ऊपर के जो भी मॉडल हैं एप्पल वॉच के, उनमें आप इसे बहुत ही ईजिली इनेबल कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं, बताते हैं आप लोगों की इसे कैसे इनेबल करना है। तो दोस्तों यहाँ पे बात कर लेते हैं अपनी एप्पल वॉच में हैंड जेस्चर इनेबल करने के लिए हमें सबसे पहले अपनी एप्पल वॉच को watch O S eight पे जो है इसे अपडेट कर लेना है। यहाँ पे आप देख सकते हैं सेटिंग्स में जाएंगे, सेटिंग्स में जाने के बाद आप जर्नल पे जाएंगे, अबाउट में जाएंगे तो यहाँ पे आपको चेक कर लेना है कि आपका जो वर्जन है एप्पल वॉच का, watch O S का, यहाँ पे एट डॉट फोर डॉट वन मेरी Apple Watch Series फाइव में है। अगर आपकी वॉच यहाँ पे watch O S eight या फिर उसके ऊपर के जो वर्जन है उस पर अपडेटेड है तभी आप इस पर हैंड जेस्चर का जो फीचर है उसे इनेबल कर पाएंगे। हैंड जेस्चर को इनेबल करने के लिए आपको सबसे पहले यहाँ पे अपनी एप्पल वॉच की सेटिंग्स में चले जाना है। सेटिंग्स में जाने के बाद यहाँ पे आपको जो है नीचे आ जाना है, यहाँ पे फाइंड कर लेना है एसेसिबिलिटी। एसेसिबिलिटी को आपको ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद आप यहाँ पे स्क्रॉल डाउन करेंगे तो यहाँ पे आपको जो है Assistive Touch का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं मेरा Assistive Touch यहाँ पे अभी ऑफ है, मैंने इसे ओपन कर लिया है। अब यहाँ पे आपको ये टॉगल देखने को मिलेगा, इस टॉगल को आपको यहाँ पे ऑन कर देना है। ऑन करने के बाद आप नीचे आएंगे तो यहाँ पे आपको हैंड जेस्चर का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ पे इसे ऑन रखना है। हैंड जेस्चर जब आप इसे ऑन रखेंगे तभी आपकी एप्पल वॉच में हैंड जेस्चर का फीचर जो है वो इनेबल होगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे आप पिंच में जो है फॉरवर्ड्स रख सकते हैं या फिर बैकवर्ड भी रख सकते हैं सिंगल पिंच में, और यहाँ पे डबल पिंच में जो है आप बैकवर्ड या फिर फॉरवर्ड रख सकते हैं। मैंने यहाँ पे बैकवर्ड्स रखा हुआ है। आप यहाँ पे क्लेंच में टैप रख सकते हैं। बाकी आप यहाँ पे कोई भी ऑप्शन यहाँ से चूज़ कर सकते हैं जो आपको ईजी लगे। और यहाँ पे आपको जो है एक्शन का मेन्यू देखने को मिल जाएगा डबल क्लेंच में, मतलब यहाँ पे जब मैं डबल क्लेंच करूँगा तो वो चीज़ जिस पे मैं पॉइंट करूँगा वो सेलेक्ट हो जाएगी। तो चलिए मैं आप लोगों को करके दिखा देता हूँ। यहाँ पे आपको अगर नहीं समझ में आ रहा है तो आप यहाँ पे देख सकते हैं लर्न मोर लिखा हुआ है ब्लू कलर से, आप इसको ओपन कर लीजिए। यहाँ पे ओपन करेंगे तो ये पिंच क्या होता है ये आपको बताएगा, कैसे आपको क्या करना है, सारी चीज़ें आपको दिखाएगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं ये पिंच करके दिखा रहा है, तो आपको यहाँ पे पिंच कर लेना है।
जैसे ही आप पिंच करेंगे यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा कि इसने पिंच को रिकग्नाइज़ कर लिया। यहाँ से डन कर दीजिए, आप डबल पिंच पे चले जाइए, फिर आप यहाँ पे डबल पिंच करेंगे तो आपको ये रिकग्नाइज़ कर लेगा। उसके बाद आप नीचे आ जाइए, क्लेंच पे आ जाइए। क्लेंच कैसे करना है ये भी आपको दिखाएगा, तो आप यहाँ पे क्लेंच करिए और ये रिकग्नाइज़ कर लेगा। ऐसे ही आप डबल क्लेंच पे आ जाइए, डबल क्लेंच करेंगे आप तो ये रिकग्नाइज़ कर लेगा। इसके बाद आप बैक चले जाइए, बैक जाने के बाद आप होम पेज पे चले जाइए अपने, और यहाँ पे आप देख सकते हैं मैं यहाँ पे होम पेज पे आ गया हूँ। अब मैं इसे स्लीप के मोड में कर दूँगा। फिर उसके बाद जब मैं अपनी रिस्ट को टिल्ट करूँगा तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये हमारा जो है हैंड जेस्चर एक्टिवेटेड हो चुका है। अब मैं यहाँ पे डबल क्लिंच करूँगा तो ये एक्टिवेट हो जाएगा। आप जैसे कि देख सकते हैं मैंने यहाँ पे डबल क्लिंच किया और ये एक्टिवेट हो गया। यहाँ पे आपको ब्लू कलर का सर्कल देखने को मिल जाएगा। अब मैं डबल पिंच करूँगा तो ये बैकवर्ड में जाएगा, जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हैं ये बैकवर्ड में जा रहा है। मैं सिंगल पिंच करूँगा तो ये जो है फॉरवर्ड हो जाएगा, डबल में बैकवर्ड हो जाएगा। उसके बाद जब मैं यहाँ पे क्लेंच करता हूँ तो ये सेलेक्ट हो जाता है। यहाँ पे आप देख सकते हैं। इसी तरह से दोस्तों आप जो एप्पल वॉच का मेन्यू इस पर भी कर सकते हैं। डबल क्लेंच करेंगे तो आपका यहाँ पे देख सकते हैं ब्लू कलर का सर्कल आ चुका है। अब आप यहाँ पे पिंच करेंगे तो ये सर्कल मूव होगा, फॉरवर्ड में जाएगा, और आप डबल पिंच करेंगे तो ये बैकवर्ड में जाएगा। तो दोस्तों बहुत ही अच्छी बात है, अगर आपके हाथ में जो दूसरा हाथ है जिससे आप एप्पल वॉच को यूज़ करते हैं उसमें चोट है या फिर जो है इंजर्ड हैं आप या फिर आप फिज़िकली डिसेबल्ड हैं, तो आप यहाँ पे इस हैंड जेस्चर की हेल्प से बहुत ही ईजिली अपनी एप्पल वॉच को मूव कर सकते हैं, यूज़ कर सकते हैं और अपने टास्क यहाँ पे कर सकते हैं, जो कि बहुत ही अच्छी बात है। तो मुझे ये फीचर बहुत अच्छा लगा एप्पल वॉच का, जैसा कि आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे बहुत ही ईजिली ये हमारी वर्क करती है और बहुत ही एफिशिएंटली यहाँ पे वर्क करती है। यहाँ पे आपको कोई भी लैग देखने को मिलेगा, आप एक पिंच में इसे बहुत ही ईजिली यूज़ कर सकते हैं, जो कि बहुत ही अच्छी बात है। आप यहाँ पे डबल क्लेंच करेंगे तो आपको यहाँ पे एक्शन मेन्यू नीचे देखने को मिल जाएगा। इस एक्शन मेन्यू में आप जब फॉरवर्ड जाएंगे, बैकवर्ड जाएंगे तो आप इसे इससे क्राउन को भी मूव कर सकते हैं। आपका क्राउन ऑटोमेटिकली यहाँ पे मूव होगा, आपका जो है ऊपर नीचे ये क्राउन अपने आप वर्क करेगा। तो इसी के साथ दोस्तों यहाँ पे आप मोशन से भी, जो मोशन पॉइंटर होता है उससे भी आप अपनी एप्पल वॉच को एक्टिवेट कर सकते हैं, यूज़ कर सकते हैं। तो उसके लिए भी आपको यहाँ पे एसेसिबिलिटी में चले जाना है। एसेसिबिलिटी में जाने के बाद आपको यहाँ पे Assistive Touch यहाँ पे फाइंड कर लेना है। यहाँ पे Assistive Touch आपको देखने को मिल जाएगा, आप ओपन कर लीजिए। ओपन करने के बाद आप नीचे स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पे आपको मोशन पॉइंटर का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। तो इसको आप ओपन कर लीजिए। ओपन करने के बाद आपको यहाँ पे सबसे डाउन पे आ जाना है। डाउन पे आने के बाद आपको यहाँ पे डुअल कंट्रोल का देखने को मिल जाएगा ऑप्शन, इसे आप ओपन कर लीजिए। ओपन करने के बाद यहाँ से आप डुअल कंट्रोल को इनेबल कर लीजिए। आप डुअल कंट्रोल को डुअल कंट्रोल इनेबल करने के बाद आप यहाँ पे देख सकते हैं एक पॉइंटर यहाँ पे आ चुका है। हम इस पॉइंटर को जहाँ जहाँ मूव करेंगे अपनी रिस्ट से, ये उस उस चीज़ पे पॉइंट करेगा, आप जैसा कि देख सकते हैं। तो आपको यहाँ से पूरा बैक चले जाना है इसे यूज़ करने के लिए, अपनी होम स्क्रीन पे आ जाना है। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं एक हमारा जो पॉइंटर है ये यहाँ पे आ चुका है। ये पॉइंटर जहाँ जहाँ भी जाता है वहाँ पे आपको सर्कल देखने को मिल जाएगा। आपको यहाँ पे पॉइंटर की हेल्प से आप बिना दूसरे हाथ को यूज़ किए यहाँ पे इसे यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं मेरा वॉलपेपर।
जो है चेंज होने के लिए एक्टिविटी कर रहा है। मैं इसे साइड में करता हूँ तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मेरा जो वॉच फेस है वो यहाँ पे चेंज हो चुका है। और मैं इस साइड करूँगा तो ये अपने आप एक्टिवेट हो जाएगा और हमारा जो है वॉलपेपर चेंज कर देगा। मैं यहाँ से बैक कर देता हूँ इसे। तो आप यहाँ से डुअल कंट्रोल यहाँ पे आप यूज़ कर सकते हैं बहुत ही ईजिली। यहाँ पे आप पॉइंटर का भी यूज़ कर सकते हैं, आपका बिना दूसरा कोई हाथ लगाए यहाँ पे आप जो है अपनी एप्पल वॉच को बहुत ही ईजिली यहाँ पे कंट्रोल कर सकते हैं। तो दोस्तों कैसा लगा आपको ये फीचर्स हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगर आप लोगों को अच्छा लगा हो तो आप इसे जो है इनेबल कर लीजिए अपनी एप्पल वॉच में। अगर आपके हाथ में चोट वगैरह लग गई है तो आप इसकी हेल्प से अपनी एप्पल वॉच को बहुत ही ईजिली यूज़ कर पाएंगे, जो कि बहुत ही अच्छी बात है। तो दोस्तों हमारी वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक कर दीजिएगा और हमारे चैनल को ज़रूर ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मिलते हैं आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए good bye, take care and thanks for watching.